अच्छा आपको क्या लगता है डॉक्टर को मालूम है कि हाट अटेक कल होगा आज होगा उसको तो यह भी नहीं मालूम 70 है 80 है या 90 है क्यों ऐसा बोला जा रहा है और फिर से क्या होगा फिर operation के लिए immediately बहुत सारे लोगों को इता बोलने का जरूरती नहीं हो तो immediate तो यारी हो जाता है हाट का सुनते उसके मन में ऐसे डर रहता है उसको जाए डराने का पर कभी कभी patient बोलता है सारे एक बाद बताईए जिए ब्लॉकेस तो कल भी था ब्लॉकेस तो आज भी एकCap तक तो मैं सारा ही काम कर रहा है ये pain तो मेरे को बड़े दिनों से है अब तो पता चला ओं तो आप एक काम करिये, मेरे को आप डिस्चारज कर जीजे, मैं घर जा के फिर सोचूँगा बोला, नहीं आप एक काम किजेगा, आप करवड़ भी लेंगे ना तो हमको पूछ लीजेगा पेशेंट बोलता है नहीं सर मैं तो घर जाओंगा आप रुकिये आपकी घर वाले से मैं पूशता हूँ अचा घर वाले बहार कौन-कौन वेट कर रहे होगे सारा खांदान वेट कर रहा होगा हुआ पे जाके क्या बोलना है कि पेशेंट is very critical, any moment he can die आप बोलो मैं बचाने की कोसिस करूँ और जाने दू अचा आंसर क्या होगा वाइफ क्या बोलेगी कि जिन्दगी भर इन्होंने मेरे लिए कि आज मेरे को चांस मिला आज तो मैं ऑपरेशन वाइब बोलती है कोई चीज का भी कोई भी कंजूसी हमें नहीं करना इनको तो बंचाना अचा बेटा मानेगा कि नहीं एक बेटा बड़ा समझदार होता है बोलता है दॉक्टर को मेरे को अगेशन Кोलेंटर के बजए से ब्लॉक्ईज होता है इनका कोलेंटर है तो क्या करूँ कि अपरेशन कम हो जाए खाने पेने में क्या क्या चेंज लाना चाहिए काडियो फ Mauह तक रभिजिक सो आचा को बोलेगा कि व्किल यौर वेस्टिंथा स्टी कियॉ आप भैषक कारिया. हुआ है। मुझे घर जाना है वो बोले नहीं आप घर भी नहीं पहुंचेंगे को पिर मैने लिख के भी दे दिया फिर भी हो जाने नहीं दिया फिर मैंने लास्ट बोला मैंने थी मैं खड़ने तेयार हूं पर प्रोब्लम मेरे पर पैसे नहीं है आप फ्री का कोई ट्रीटमेंट हो तो करवा डालो तब इन्होंने बोला कोई प्रॉब्लम नहीं है आप घर चले जो पिर मैं जब घर जाने लगा तब फिर से बुलाया उनोंने बोला अब एक बाद बताओ ये इतने पैसे आप कितने दिन में इकठा कर सकते हो तब मैंने बोला देखी मुझे प्रोपर्टी बेच के आना होगा दो महीना लगेगा फिर मुझे दो महीना उनोंने टाइम दे दिया बोला आप कोई प्रॉबलम नहीं है दो महीने बाद ये उपरेशन होगा आपको समझा रहा है उपरेशन कब रुख सकता है ये नहीं बोलूगा तारे जगे एक जाक्ली हो रहा है पर इसका इको छोटा मोटा रूप ये हॉश्पिटल का सिस्टम है पर एक बात मैं जानता हूँ शॉश्पिटल को ये चोईस देना ची पेशेंट को देखो आप अगर अपने आपको बदलोगे तो ऑपरेशन रोख सकती है आप नहीं बदलना चाहते हूँ तो मैं ऑपरेशन कर दूँ उसके बाद जाकर बदलने का कोसिस करो but the hospitals don't give chance उनको मालूम है ये एक मौका है operation कर लेते हैं but उसके बाद भी उनको यही करना पड़ेगा lifestyle change तो patient को फिर भी करना पड़ेगा मैं जानता हूँ heart के patients को मैं तीन चीज़ देखते दिखा हूँ एक तो दवाईया है, एक bypass और एक angioplasty ये दवाईया मैं आपको एक पर समझाना चाहता हूँ दवाईया क्या काम करती है और another 10 minutes I'll take देखे ये tube है जिसमें कोई blockage नहीं है और ये 80-90% block है, दिख रहा है आपको अब ये patient को चलने से दरद होता है एक दवाईया ऐसी है जो दवाईया देते ये दरद कम हो सकती है कौन सी दवाईया है? sorbitrate, नाम सुना आपने? क्या करता होगा sorbitrate? देखे क्या करता है sorbitrate? This is what is the action of sorbitrate क्या हुआ? tube चौड़ी हो गई, blockage नहीं की नहीं रह गई एक patient मेरे को बोला मैं sorbitrate नहीं लेता हूँ, मैं monotrate लेता हूँ मैं बोला वो भी sorbitrate का भाई है तो ये जितने भी sorbitrate है उनका नाम मैं आपको दिखा सरता हूँ these are all kinds of sorbitrate and all ये सब दवाईया हम लोग दे देते हैं इस तरह की दवाईया हम लोग हम लोग हर्ट के पेशिंस को दे सकते हैं anyway, दवाईया बहुत सारे के मिलती है एक होता है हर्ट की जरुवत को कम कर देता है इसको बोलते है बीटा ब्लॉकर, कैल्सियम चैनल ब्लॉकर, फिर एस इनिवीटर ऐसे करके बहुत सारी गोलिया हम लोग हर्ट के पेशिंस को दे सकते हैं I'm not going to go into that detail कुछ ब्लॉड पतला करने का दवाई भी देते हैं आपने देखा है नाम, Ecosprin, Colsprin, A.S.A., Delisprin, Disprin, Clopigrel, Clopulate, Clopivas, Seruven, Clavix, Clotrel, Plageryl, Stromax, D-Plat इस तरह की गोलिया हम लोग देते हैं ब्लॉड को पतला करने के लिए पर ये गोलिया देने से भी पेशिंट ठीक नहीं होता है तो इसके लिए मैं चाहता हम वो लाइफस्टाइल चेंज करें अपनी ब्लॉकेज को कम करें कि उनको देने की जरुवत बड़े ही नहीं अच्छे ये गोलिया इतनी खाए कि इसके साइड एफेक्स होती है क्या अगर साइड एफेक्स होती है कॉंस्टिपेशन तो कॉंस्टिपेशन की और गोली देंगा और ऐसी डिटी हो जाए तो acidity की गोली दूँगा और नीद नाए तो नीद की गोली दूँगा अच्छा बताए ये बीमारी ठीक हो रहा है कि नहीं हो रहा है I am not keen मैं जानता हूँ दवाई आज जरूरत है पर कल दवाई की जरूरत ना हो उसका बंदोष करना बहुत जरूरी है इसके बाद चलते हैं ये अंजयोग्राफी क्या चीज रहा है होस्पिटल में जाते हैं अँच्वाफी करते हैं और ये अंजयोग्राफी मुझे पसंद क्यों नहीं है मैं आपको बताना चाहता हूँ इस व्टीस प्रॉब्लम वी अन्जयोग्राफी एक तार आपके पूरे बॉड़ी को scratch करके heart तक लेकर जाना है यह तार यहां से जो घुसेगी वान मीटर वाइर इंसर्टेटि इंट इंट टील इस इचास है It is a blind procedure, blind मतलब क्या अब घुसाग हो यह अंदर जाती जाएगी और अगर अटक गई तो बापस खिच के फिर से ट्राई करना होगा मतला वो अंदर scratch करे गई ही करेगा पूरे बॉड़ी को scratch करती है वो लिखवा लेते हैं कि अगर heart attack हो गया तो मेरी कोई जम्मेवरी नहीं है और ये पूरे बॉड़ी को ये पंक्चर भी कर सकता है मैंने ऐसे ऐसे पेशेंट देखे हैं कि एंजियोग्राफी के बगत ही डित हो गया एंजियोग्राफी में पैर को काटना पड़ा इल्टीमेटली क्योंकि पैर की ट्यूप को डेमेज कर दिया तो एंजियोग्राफी मैं नहीं चाहता हूँ और उसके बाद क्या होगा इन एक्यूरेसी अबाउट दा रिपोर्ट और उसके बाद प्रेशर फ्रम दे काडियोग्राफी डॉक्तर पर दे नेक्स्ट प्रेशन पेशेंट को लगता मेरे को एमर्जंसी हो गया उसके बीच साल में गानियोप्लास्टी पिछले 20 साल में ये अजो आड घेप दार एको आड दाया गया वो कहां तक गई थी हाट तक यहां तक तार आई थी इस तार के ओपर यह बिलून रोता है इस तार को थोड़ा सा धका मारते हैं कभी कभी करडियोलोजिस तार को अंदर रखके भाहरा जाते हैं आके बोलते हैं देखो तार अंदर है बोलो तब ही खोल दू आप बोलते हैं च स्रिंज में पानिन लेलो सिरिंज को द्द्वा में दबा दो तो बेलुन के अंधर पानी भूच जाए तो बाहर से सिरिंज से पानी डालेंगे तो बेलुन की यह होगा सफिल जाएगी फुलते ही ब्लाइज कहा गई आपको समझा रहा क्या करना पड़ा ये तार यहां थी इसी को थोड़ा आगे किया बैलून डाल पानी निकाल लिया और बाके बापस अच्छा ब्लॉकेज बापस आजाएगी नहीं आजाएगी इसके बाद क्या लगता आपको इस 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 एलास्टिक इलास्टिक समझते हैं ये लोहा या पत्थरनी एलास्टिक है और जैसे बैलून निकाल लिया ब्लॉकेज बापस आने लग गई थोड़े साल बाद यही काडियोलोजिस्ट मान गए बैलूनिंग काम की नहीं है पहले क्लेम किया था बैलूनिंग एक बार कराओगे जिंदगी बर चलेगे फिर मान निकाल ले तो ब्लॉकेज बापस आएगी जब बैलून निकाल लेंगे तो ब्लॉकेज बापस आएगी तो यहां पर एक स्पुरिंग लगा देते हैं यह क्या काम करेगा भाकेज का आने से रोग देगा आपको समज़ critics का मतलब क्या है अगर स्प्रिंग डाला गया इसका म major problem है कि इसके अंदर से blood जाएगी और foreign body के अंदर blockage बहुत जल्दी होती है यह देखा गया stent में छे मेना एक साल में सारे block आजाती बापस और यह जब बापस आने लगी तब इनोंने थोड़े दिन तक तो बोला नहीं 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 आती है थोड़े दिन बाद इनोंने बोला कि नहीं यह stent सो खराब होगी क्योंकि यह ordinary stent है इसमें medicated stent देना होगा वो दवाई में डाल के spring को निकाल लेंगे अब बहुत बढ़िया हो जाएगा तो drug की coating चल जाएगा आपने देखा है चांदी के गहने में सोने की coating चड़ाते है तो वो spring के ऊपर coating चड़ा देते है और वो coating चड़ा के लगा दिया पर इसके बाद भी एक foreign body ही रही इसमें वही का वही result आया है अभी latest है कि 66% people within one year will come back with a re-blockage इसके बाद है bypass surgery एक बहुत बड़ी surgery होती है देखे bypass surgery मैं इसलिए नहीं चाहता हूँ एक बहुत बड़ा surgery है एक पूरे chest को काटो और इसको काट के इसको चाकू से नहीं कटेगा इसमें आड़ी से कटेगी आड़ी समझते हैं आपने marble fitting के बख़ देखा है गोल चक्का लेके घुंगते है ऐसा एक लगा के पूरा खुलेगी इसको अंदर से जैक करके ऐसे खुलेगा अंदर में हाट को रोक के उसमें operation होगी और हाट को रोकेंगे तो एक machine से पूरे body को blood जाएगा इसको बलते है heart lung machine उसमें कुछ blood डाल के उससे चलाना होगा and during this time the operation has to take place but this operation is very complicated luck अच्छा हो तब ठीक है नहीं तो कुछ ना कुछ complications रहती है बहुत सारे लोगों की जान भी जाती है पर operation के बाद क्या होगा ये देखे operation के बाद क्या होगा ये ट्यूब जो ब्लॉकेज है वो यह ही रहे गई उसके जेके नई ट्यूब लग गई तो ये ब्लॉकेज के जेके नई ट्यूब लग गई तो क्या हो गया बाइपास हो गया पर ये नई ट्यूब में फिर कभी ब्लॉकेज आएगा कि नहीं आपको क्या लगता है 2-4%-6% पर और एंजियो प्लास्टी के बाद अगर 2 साल में बापस री ब्लॉकेज होती है तो कितने साल हो गई? 40% पर और बाइपास के बाद अगर 5 साल में री ब्लॉकेज आती है तो 20% पर जो ट्यूब ओर इजनली 2% की ब्लॉकेज कर रही थी, वो अब ऑपरेशन के बाद उसकी स्पीड क्यों बढ़ गया? क्योंकि अब वो ओरिजनल नहीं रहा हमारी बाड़ी को जब तक ओरिजनल रखो तब तक अच्छी बात है हमारे प्राइन मिनिस्टर ने भी दो दो वाइपस कराई है अंजयो प्लास्टी पांच स्टेंट लगाई है पर मैं जानता हूं उसके बाद भी तो फिर से कराना पड़ा एक बार कर लिया, दुसरे बार कराई कब तक करा सकता आदमी? और मैं जानता हूं बाड़ी में एक बार कंप्लिकेशन कराना, उनके लिए तो चलो आपकी ब्लॉके जगर रिवर्स करना है, तो उसके लिए थोड़ा आपको अक्यूरेसी करना होगा वोट इस दिस अक्यूरेसी, यूंदस्टेंगेशन इस पिक्चर को आपने देखा है, इसमें अक्यूरेसी लिखा है कितना अक्यूरेसी है इसका मतलब मैं आपको समझाता हूँ, ये एक ड्रम है, ये ड्रम में पानी भरना चाहता हूँ और इसमें 15 छेद है, आप बताएं कितनी छेद बंद करने से ड्रम भरेगी यादे, इस 15 कारण है, अब इसमें से कितने को कंट्रोल करूँ कि ये ड्रम भर जाए सारे को करना होगा, अचा मैं हार्ट के पेशिंट्स को क्या देखता हूँ, उनको कुछ मालूम भी नहीं है इसके बारे में वो क्या बुलते है, मेरा कोलेस्टरॉल कंट्रोल है, ट्राइगलिसएड जादा है, शुगर कंट्रोल है, बीपी जादा है, मैं बुला ऐसे नहीं चलेगा, सारे होल बंद चाहिए मुझे, बलते है, मैं थोड़ा-थोड़ा करूं तो कैसा चलेगा, मैं बुला थोड़ा- देखे कम कर देता हूँ पर smoking आपको पुरही बंद करना होगा खाने में तेल आपको बंद करना होगा एक्सरसाइज आपको करना पड़ेगा और वेट कम करना होगा खाना पीना में फाइबर जादा डालना होगा अच्छे ये सब संभव है क्या लोगों के लिए? ये इस क्या प्रॉब्लम है? ये तो सिंपल सी बात है इसको क्यों नहीं कर सकते हैं क्यों नहीं सिग्रेट बंद कर सकते हैं क्यों नहीं मीड बंद कर सकते हैं क्यों नहीं तेल भी? छोड़के आप अलग तरीके से खाना बना सकते हैं तो all these if you do, there is no problem nevertheless, मैं जानता हूँ एक और छोटा सब चीज आपको बताना चाहता हूँ अभी एक और नहीं जो technology आ गई है आदमी को मैं सोलता था, बिना काटे कुछ हो सके यह हमारी cooking की class है this is the cooking class, मैं हाट के पेशिंस को training देता हूँ, this is my dietitian teaching cooking, zero oil cooking to the patient's wives मैं हाट के पेशिंस को योगा सिखाता हूँ मैं बोलता हूँ, कैसे भी करो, योगा करो आप योगा करने की बहुत जरूरी है उसके साथ उनको क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए कित्ती समान उठानी चाहिए, गाड़ी चलानी चाहिए स्कूटर चलाना चाहिए, ऑफिस जाओ तो क्या precaution लो, दादर चड़ो तो क्या precaution लो आगे कौन सी योगा करो, कब तक करो कौन सी मेडिसीन लो, कब तक लो and for this, हाँ, मैं एक मैगजीन भी निकालता हूँ, इसका नाम है Saul Times, ये मैगजीन में हर महीने निकालता हूँ, दिल्ली से निकलती है, हिंदी और इंग्लिश में अच्छा, आपको एक फॉर्म दिया गया है, कि ऐसा देखे तो have you got a form like this? ये form में अगर आप अपने नाम एड्रेस भिभर के देंगे तो आपको ये मैगजीन आगे आपको मिलता रहेगा हर महीने हिंदी में, इंग्लिश में, दोनों में मैगजीन है और इसके साथ एक छोटा सा और question ये रखा है कि यहाँ पर अगर हम लोग ऐसा कोई camp करवाएं so how many people will be interested to join such a camp एक दिन का या दो दिन का ऐसा एक camp अगर हम करवाएं तो कोई interested हो तो please fill it up मेरे को लोग बोलते है, डॉक्ट साब इतनी सारी बाते अगर कैसे याद रखूँगा मैंने बहुत मोटी मोटी किताब लिखे, आदमी बोलता सार छोटा सा कुछ दीजे ना copy तो मैंने एक ऐसी किताब बनाई है, जिसका नाम है Pocket Guide एक 30 रुपीज के किताब है, कोई दो घंटा बैट के पढ़ ले 30 रुपीज की गिफ होती है, you can give it to anybody and they will learn things from the book तो यह बहुत जरूरी है, मैं जानता हूँ, मैं यह magazine पिछले 10 साल से run करता हूँ and it is gone all over the world मैं एक नही टेक्निक आपको इसी बहुत बताना चाहता हूँ there is a new machine which has come, which can open the co-laterals देखिए co-laterals का क्या मतलब है, यह blockage है बाइपास surgery में क्या करते है, नहीं tube लगा देते है इसमें क्या करते है, जो heart की यह branch है और यह branch है इनको जोड़ देते हैं and there are so many small tubes जो इसको जोड़ जाए तो blood यहां से यहां से आने लगे यह जो छोटे-छोटे tube है, यह मैंने बोला था sportsman चालू करके रखते हैं और sportsman चालू कर दिया तो क्या हो गया उसके पास दो supply हो गई, एक तो यह original है और एक side वाली भी है इसको बनते है co-laterals bank में आपने loan लेते वे देखा है कभी co-laterals बोलते है को-laterals मतलब क्या, कि यह फेल हो जाए तो दूसरा कोई होना चाहिए तो यह co-laterals भगवान ने हमें देखे रखा है औरिजिनल तो धा ही था, एक co-laterals भी देखे रखा है कभी यह फेल हो जाए तो यह चालू करना अच्छा यह अगर चालू हो जाए बिना ओपरेशन के तो इससे अच्छा कुछ नहीं हो सकता और इससे अ न्यू मशीन, न्यू टेक्नॉलोजी विच अज़ा है देखे हमारे मेडिकल साइंस के टेक्नॉलोजी बिना काटे वाली टेक्नॉलोजी है यह देखे, यह ट्यूब्स हैं जिसमें कोई कोलाटरल्स चालू नहीं है और यह है ट्यूब्स के सारे कोलाटरल्स चालू हो गए आपको समझा रहा है डिफरिंस जोनों के अंदर यह जो छोटे-छोटे कोलाटरल्स है यह हमारे सब के पास है और एक मशीन से इसको या तो स्पोर्स करके चालू कर सकते या तो एक मशीन से चालू कर सकते ये मशीन क्या करती है सोचिए ये जैकेट्स लगा दिया हमने कफ में, थाई में, बटक्स में और सारे को एक साथ स्क्वीज कर दो तो क्या होगा, इसकी ब्लड कहा जाएगी, बॉडी में ही रहेगी, पर कहा जाएगी, यह हार्ट के तरफ जाके हार्ट के टूबस को धक्का देके, प्रेशर देके इसको खोलेगी, यह प्रेशर एक गंटे तक एक एक में, इसको हार्ट क संग सिंक्रोनाइज करके दिया जाता है सिंक्रोनाइज मतलब हार्ट जब पंप करे तो मशीन पंप नहीं करता है जब हार्ट पंप करके रिलाक्स करने लगे जब पूरे बहुत ब्लड बापस आती है तो वो स्क्वीज करके सारे ब्लड को एक साथ बेजा जाता है दिस गोज ओन ECG फीड होती है कंप्यूटर को और दिस मशीन वी अब सीन नाओ विडाओ बाइपास स्रजरी आदमी बोलता है मुझे इमेडिये रिजल्ट चाहिए तो विडाओ बाइपास इसको लोग बोलते है नैचुरल बाइपास नैचुरल बाइपास समझ नहीं भगव पायो केमिकल क्लीनिग यह बहुत अच्छी रिजल्ट आ सकती है कुछ केमिकल बाइपास ब्लड में उसको अंदर से गला लिया जाए जैसे किचन में आप ते सुना नाली जाम हो जाए तो क्या करते हैं मोग कुछ केमिकल डालते हम अंदर से तो यह केमिकल की भी ट्रीट्म आप दे दिया है, कोई ने मेरे को बोला था एक बार कि डॉक्टर साब कभी भी खिसे को आदे घंटे से ज्यादा लेक्छर मत दिया कीजिए मैंने बहुला क्यों बोला आपने स्कूल उसके बाद दिमाग काम नहीं करता है मैहने बोला क्यों एसा बोल रहे हैं आपने स्कूल कॉलेज में देखा हैं, अभी भी पिरिएट्स चालीस मिनिट से जादा नहीं रखते हैं, उसमें पांच मिनिट आने जाने का वेस्टेज गिन लो, आदे घंटे ही चलेगा दिमाग, मैं बोला पर मैंने देखा आप टीवी देखते हो तो दो तीन घंटा देख लिए फिर से एक बार करता हैं, झाले कि पुले कि अभी पांच मिनिट से जादेख